नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, ये चीज़ सिर्फ दो कप पी लीजिए, पेट की चर्बी मोम के जैसे पिघल जाएगी। यह है आज का टॉपिक आप सभी के लिए। जो लोग मोटापे से परेशान हैं और मोटापे को दूर करने के लिए अनेक तरह के प्रयोग और पैसे बर्बाद करके थक चुके हैं, तो हम बता दें कि ये प्रयोग मोटापे के लिए काल साबित होगा। आप अपने रिजल्ट हमारे साथ ज़रूर शेयर करना जब आपको फ़ायदा हो या फिर जो भी आपके सामने रिजल्ट आए। बिल्कुल साधारण सा दिखने वाला ये प्रयोग सिर्फ थोड़े से दिनों में अपना रिजल्ट आपको दिखा देगा। और बड़ी बात तो ये है कि ये नुस्खा बिल्कुल आसान है। बढ़ते वजन की वजह से अगर आपको भी लगने लगा है कि आपकी पर्सनैलिटी ख़राब हो रही है, इतना ही नहीं आपने मोटापे को छुपाने के लिए अब आपने ढीले कपड़े पहनना या अंग्रेजी दवाओं का सहारा लेना भी शुरू कर दिया है, तो पहले ये वॉइस ओवर ज़रूर सुने। आज के युग में लोग अगर सबसे ज़्यादा किसी चीज़ से परेशान हैं तो वो है वज़न का बढ़ना और पेट में चर्बी का जमा हो जाना। इससे न केवल चलने फिरने में परेशानी होती है बल्कि और भी बहुत सारी बीमारियों का जन्म हो जाता है। इसीलिए इस बढ़ते पेट की चर्बी को ख़त्म करना भी बहुत ही ज़रूरी है। लोग लाखों रुपए डॉक्टर को दे देते हैं पेट की चर्बी को कम करने के लिए, लेकिन फिर भी कोई असर नहीं होता है और साथ में पैसे भी बर्बाद होते हैं। लेकिन लोग कुछ घरेलू तरीके को अपना करके पेट की चर्बी कम करने की कोशिश नहीं करते। यदि आप भी अपने पेट के बढ़े हुए चर्बी से परेशान हैं तो आज यह आपके लिए वॉइस ओवर है जो कि अंत तक जरूर सुनिए। जी हाँ, हम जो टिप्स बताएंगे इन्हें फॉलो करना है आपको। इसके बाद आपका पेट इजीली कम हो जाएगा, ये शर्तिया है। जी हाँ, बस ये एक जूस है जिसका आपको सेवन करना होता है। इसके लिए आवश्यक सामग्री नोट कर लीजिए। अदरक, नींबू और शहद। तैयार करने की विधि जानिए। इसको बनाने के लिए आपको इन तीन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी जो कि आपको आसानी से कहीं भी मिल जाएंगे। तो आइए जानते हैं कैसे इसको तैयार करना है। सबसे पहले दो कप पानी लेकर के उसे गैस पर गर्म कर लेना है और फिर अदरक को चाकू की सहायता से खूब अच्छे से छोटे-छोटे टुकड़े बना लेना है। फिर इस अदरक को उस गर्म पानी में डाल करके तब तक गर्म करना है जब तक कि अदरक खूब अच्छे से पानी में न मिल जाए। इसके बाद अदरक मिले हुए पानी को छान लें और फिर इसमें नींबू का रस और शहद मिला लें। इस तरह से आपका जूस तैयार हो जाएगा। अब इसको सेवन करने की विधि जान लीजिए। जूस तैयार करने के बाद आप इसे रोज़ सुबह खाली पेट पिएं और साथ में एक्सरसाइज भी करें। ऐसा कुछ ही दिनों तक करने से आपको काफ़ी फ़र्क महसूस होने लगेगा। इस प्रयोग को करते समय आप नाश्ता न करें, ना ही तो मनचाहा रिजल्ट आपको नहीं मिलेगा। इस बात का ध्यान रखें। आप मनचाहे रिजल्ट से अगर ऐसा करेंगे तो दूर रह जाएंगे। जी हाँ, सुबह ये पीने के बाद सीधे दोपहर का खाना खाना है और खाने के पहले एक प्लेट सलाद खाना है और भोजन में हरी सब्जियों का प्रयोग करना है। रात को भी सोने से दो तीन घंटे पहले भोजन कर लेना है। दोपहर और रात के भोजन के तुरंत बाद एक गिलास गर्म पानी चाय की तरह आधा नींबू निचोड़ कर पीना है। भोजन के साथ ठंडा पानी बिल्कुल नहीं पीना है। क्या करें और किसका परहेज करें? मैदे से बनी हुई वस्तुओं से परहेज करें। मीठा और चीनी मोटापे में जहर के समान है। अनाज भी चोकर वाला यानी कि आटे को छानने से जो कचरा निकलता है वो चोकर होता है, उसको मत निकालें, इसके बाद इस्तेमाल करें। फलों का जूस पीने की बजाय फल खाना चाहिए, इससे फाइबर भी मिल जाता है और जल्दी भूख नहीं लगती है। शीघ्र रिजल्ट पाने वाले व्यक्तियों को इसके साथ साथ में कुछ व्यायाम जरूर करने चाहिए, विशेषकर पश्चिमोत्तासन, कपालभाति, हो सके तो रनिंग या जॉगिंग जरूर करें। आपको एक महीने में ही रिजल्ट मिल जाएगा। इस उपाय का यदि आपने ईमानदारी से पालन किया तो आपका पेट अंदर हो जाएगा और आपका वजन भी काफ़ी हद तक घट जाएगा। पेट को अंदर करने के सभी उपाय हो चुके हैं फेल, तो अब ये आखिरी उपाय आजमाएं। जी हाँ, आजकल के युवा अपनी फिटनेस को लेकर के बहुत सतर्क हो चुके हैं। हर कोई अपनी फिटनेस को मेंटेन रखने के लिए जिम की ओर रुख करता है या फिर योगासन करता है। अगर आप अपने पेट की समस्या से परेशान हैं तो हम आपके लिए कुछ बेहतर योगासन लेकर के आए हैं जिससे आपका पेट कम हो सकता है। त्रिकोणासन, इस आसन को करने के लिए सबसे पहले पैरों को फैला लें, जिसमें सीधा पैर बाहर निकाल लें। अब अपने हाथों को बाहर की ओर खोल लें और सीधे हाथ को धीरे-धीरे नीचे की तरफ सीधे पैरों की ओर ले जाएं। सीधी कमर के साथ नीचे की ओर देखें। अपनी सीधी हथेली को ज़मीन पर रखें और अपने उल्टे हाथ को ऊपर की ओर ले जाएं। इसी प्रक्रिया को दूसरी साइड से भी दोहराएं। यह हाथों और जांघों की चर्बी कम करता है। वीरभद्रासन, अपने एक पैर को पीछे की ओर खींचकर दूसरे पैर को आगे कूदने की मुद्रा में लें, जिसमें घुटने 90 डिग्री तक की मुद्रा में हों और हाथों को जोड़कर सिर के ऊपर तक ले जाएं। पेट और कमर के लिए उत्तम आसन है ये। सूर्य नमस्कार, सूर्य नमस्कार एक बेहतर तरीका है क्योंकि यह शरीर के लगभग हर संभव अंग की कसरत कराता है। यह कंकाल प्रणाली की सहन शक्ति बढ़ाने, तनाव, वजन और चिंताओं को दूर करने में भी सहायक है। ब्रिज मुद्रा, जी हाँ, इस योग में आप पीठ के बल लेट जाएं और हाथ बगल में फैला लें। अब घुटनों को मोड़कर उन्हें बाहर की तरफ फैला लें। पेट वाले हिस्से से शरीर को ऊपरी की ओर उठाएं। अपने हाथों से सहारा देकर मुद्रा को कुछ देर तक बनाए रखें। यह मुद्रा आपके हिप्स, जांघ, पेट और पीठ पर कार्य करती है, यानी कि इन अंगों पर कार्य करके आपको फिट बने रहने में मदद करेगी। जी हाँ दोस्तों, तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।